हेलो प्यारे बच्चों, मैं kapil choudhary आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel inspirall study में। बच्चों, आप लोगों ने ह्यूमन हार्ट का वीडियो बहुत अच्छे से देख लिया होगा और मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि ह्यूमन हार्ट का वो वीडियो आपको एग्जाम में 100% हेल्प भी करेगा, चाहे वो कोई एग्जाम हो, चाहे आप टेंथ का एग्जाम दे रहे हो और चाहे आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, वो आप लोगों के लिए 100% हेल्पफुल रहेगा। अब बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ब्लड वेसल्स के बारे में, जो पार्ट हमारा कल रह गया था, यानी हार्ट वाली वीडियो में रह गया था, आज हम उसको कंप्लीट करने वाले हैं। कुछ ऐसी चीज़ों का आज आपको पता चलेगा जो शायद आपने नहीं सुनी, और अगर सुन भी ली होंगी तो कुछ नया हम आज आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों, स्वागत है आपका हमारी अपनी देसी क्लास में, है ना। देसी क्लास में इसलिए कहता हूँ इसको क्योंकि बच्चों मैं एक गांव से बिलोंग करता हूँ और एक गांव का पर्सन देसी हो सकता है, ये भी ट्रू है, है ना, ये भी एक सत्य है, ये भी एक सच है। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग पढ़ लेते हैं ब्लड वेसल्स। देखो, कहीं ना कहीं अगर कोई चीज़ हमें पढ़नी हो तो एक इंटरेस्ट बनाओ, एक कहानी बनाओ उसकी, ठीक है। अब इस कहानी को हम कैसे बनाएंगे बच्चों? इस कहानी में यानी इस ब्लड वेसल्स में ये एक क्या है, एक घर है, ठीक है। इस घर में ये तीन मेंबर हैं, ठीक है। तीनों को अलग-अलग काम दिया गया है। पहले मेंबर का नाम है आपका वीन्स, दूसरे मेंबर का नाम है आपका आर्टरीज और तीसरे मेंबर का नाम है आपका कैपिलरीज। यानी एक घर में तीन आदमी हैं और तीन आदमी, आदमियों का नाम, पहले का आर्टरी है, दूसरे का वीन है, तीसरे का कैपिलरी है। हिंदी में आपको बताऊं तो वीन को शिराएं कहते हैं, आर्टरीज को धमनी कहते हैं और कैपिलरीज को कहते हैं केशिका, नॉट कोशिका, है ना, कोशिका नहीं केशिका, ठीक है। अब बच्चों पहली चीज हम देख लेते हैं इनके फंक्शंस। तो बच्चों आप लोगों ने जैसे कल पढ़ा होगा उसे थोड़ा हटके बताते हैं हम। वीन जो होती है आपकी वो इम्प्योर ब्लड को, इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है, ठीक है। क्या करती है? इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। जहां भी डाउट हो कमेंट कर देना, ठीक है। इम्प्योर ब्लड को कैरी कर देती है, ठीक है। उसके बाद में नंबर टू पे आता है। अब यहां पे वीन्स में एक एक्सेप्शन भी है, ठीक है, एक्सेप्शन भी है, और वो एक्सेप्शन क्या है? पल्मोनरी, पल्मोनरी वीन, ठीक है, जिसको कहते हैं हम फुफ्फुस शिरा, हिंदी में नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, फुफ्फुस शिरा। इसका काम क्या है? ये प्योर ब्लड को कैरी करती है, प्योर ब्लड को कैरी करती है। अब जिन बच्चों ने ये नहीं ये नहीं पता, जिनको, जिन्होंने पहली वीडियो नहीं देखी, पहले तो बात आप जाके पहली वीडियो देख लो, डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक मिल जाएगा। और बच्चों जिन लोगों ने आप नहीं देखी है, मैं आपको फिर से बता दूं कि जो इम्प्योर ब्लड है आपका, इम्प्योर ब्लड जो होता है आपका, वो होता है सी ओ टू वाला ब्लड, यानी जिस ब्लड के अंदर आपकी सी ओ टू भरी रहती है उसको कहते हैं सी ओ टू वाला ब्लड। और प्योर ब्लड कौन सा होता है बच्चों? जिसके अंदर ओ टू भरी रहती नहीं, ओ टू वाला ब्लड। क्लियर है बात? ठीक है। तो यानी बच्चों हमारे जो परिवार है उस परिवार के पहले मेंबर का जो काम है वो इम्प्योर ब्लड को कैरी करता है, यानी कहीं से जो इम्प्योर चीज़ें हैं उनको इकट्ठा करेगा। आप एग्जाम्पल ले सकते हो ऐसा, है ना, ब्लड की जगह आप कह दो कि बाहर से सारी चीज़ इकट्ठी करेगा, इकट्ठी करके और उनको क्या करेगा, एक अच्छी जगह डाल देगा सही होने के लिए, ठीक है। और सही होके फिर दोबारा कोई दूसरा मेंबर लेके आएगा, है ना। सबके काम अलग अलग दिए। तो पहले को क्या काम दिया है, इम्प्योर ब्लड को कैरी करना, ठीक है। और ये इम्प्योर ब्लड को कहाँ लेके आता है, आपके हार्ट में लेके आता है, ठीक है, राइट आर्ट्रियम में, ठीक है बच्चों। उसके बाद में एक्सेप्शन क्या है इसका, देखो कोई भी काम अगर स्मूथली चल रहा हो ना तो आपके जीवन में टांग अड़ाने के लिए कोई ना कोई आ जाएगा। अगर आप लोग अच्छा काम कर रहे हो तो तब भी आ जाएगा, और आप लोग बुरा काम कर रहे हो तो तब भी आ जाएगा बच्चों। हाँ भाई, तो बच्चों जो पहले मेंबर को काम दिया गया है वो क्या दिया गया है, इम्प्योर ब्लड को कैरी करना। एक्सेप्शन क्या है, पल्मोनरी वीन। अब पहले मैंने आपको बताया कि कोई ना कोई घर में ऐसा मेंबर हो जाता है जो आपकी बातों में टांग अड़ाता है, तो ऐसा कौन है, ये एक्सेप्शन कौन है, पल्मोनरी वीन। ये प्योर ब्लड को कैरी करती है। अब एक सिंपल सी चीज बेटा मैं आपको बता दूं, हम कैसे पता करें कि हमारी वीन कौन सी है। भाई देखो, हम लोगों को थोड़ी सी नसें भी दिखाई देती हैं अपने हाथों में ना, ग्रीन ग्रीन सी नसें दिखाई देती हैं, लेकिन हम पता कैसे करें कि क्या होती है। और अगर ग्रीन नसें दिखाई देती हैं तो फिर हमारी बाकी की जो ती दो चीज़ें हैं वो कहाँ गई। तो बच्चों पहले मैं आपको बता दूं कि जिन नसों को आप हरा हरा देखते हो उनका कलर ग्रीन नहीं होता, उनका कलर होता है ब्लू। कौन सा कलर होता है, ब्लू। अब आप कहोगे सर ये दिखती तो हरी है लेकिन ब्लू कलर हमें नजर क्यों आ रहा है? तो बच्चों ब्लू कलर इसीलिए नजर आ रहा है क्योंकि इसके ऊपर स्किन है और वो स्किन आपकी होती है येलोविश, ठीक है ना। कैसी होती है, येलोविश होती है। अब आप कोई ग्रीन चीज रख के देखो, उसके ऊपर थोड़ा येलो वाला पार्ट रख देना, है ना, तो वो आपको क्या दिखेगी, थोड़ी सी हरी दिखेगी, ग्रीन टाइप दिखेगी, ठीक है बच्चों। तो यहां पर जो शिराएं हैं यानी वीन है वो आपका मैंने आपको बता दिया। अब सबसे बड़ी जो शिरा होती है वो होती है वीना कावा। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, सबसे बड़ी जो शिरा है वो होती है आपकी वीना कावा यानी महाशिरा, ठीक है। क्या होती है, महाशिरा। अब बच्चों धमनी की बात कर लेते हैं, आर्टरी की बात कर लेते हैं। देखो बच्चों आर्टरी जो होती है आपकी, आर्टरी आपके प्योर ब्लड को ट्रांसपोर्ट करती है, ठीक है, या कैरी करती है कह सकते हैं, प्योर ब्लड को कैरी करती है, ठीक है जी, क्या करती है कैरी? प्योर ब्लड। लेकिन यहां पे भी एक एक्सेप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, and the exception is pulmonary, pulmonary artery, जो कि आपका क्या करती है, इम्प्योर ब्लड को कैरी करेगी, ठीक है, इम्प्योर ब्लड को क्या करेगी, कैरी करेगी, ठीक है। अब ये बताऊंगा मैं आपको कैरी कहां से कर रही है, कहां से नहीं कर रही, पहले आप ये पता कर लो। अब उसके बाद बच्चों देखो, एक ब्लड ही नहीं रह गया ट्रांसपोर्ट करने के लिए हमारे पास। जो आपकी कैप आर्टरी होती है, सबसे बड़ी जो सबसे बड़ी जो आर्टरी होती है उसका नाम होता है ऑर्टा, ठीक है। क्या होता है? ऑर्टा होता है। ऑर्टा कौन सी होती है? जो पूरी बॉडी में आपके ब्लड को, O2 वाले ब्लड को पहुंचाती है, है ना। बात समझ में आ रही है? अब बच्चों देखो, कहीं कोई चीज़ मैं आपको बताऊं कि आर्टरी और वीन्स जो है ये कैसे आपकी कनेक्टेड रहती है, तो उनको कनेक्ट करने में कैपिलरी का भी हाथ है। अब कैपिलरी का क्या काम क्या है? देखो हम लोग जो न्यूट्रिएंट खा रहे हैं ना, हम लोग जो खाना खा रहे हैं, तो बच्चों कैपिलरी जो होती है वो आपकी सबसे छोटी जो होती है रुधिरवाहिनी होती है, ठीक है। क्या होती है? सबसे छोटी रुधिरवाहिनी। अगर आपके क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे छोटी रुधिरवाहिनी कौन सी है, तो आप लोगों की स्मॉलेस्ट ब्लड सेल जो है वो है आपकी कैपिलरीज, ठीक है। बडल बोल दिया था मैंने ब्लड को, ठीक है, तो वो कैपिलरीज। अब बच्चों जो खाने को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है, यानी आपके फूड को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। ट्रांसपोर्ट कैसे करती है? देखो कर तो, करती तो ऐसे ही है ब्लड के साथ ही, लेकिन इसका जो पोर्शन है वो थोड़ा अलग है। तो इसको खाने का काम दिया गया है। तो एक घर में तीन शिकारी हैं, तीन मेंबर हैं, तीन मेंबर में पहले वाले को इम्प्योर चीज़ें लाने का काम दिया है, है ना, इम्प्योर ब्लड को लेके आएगा, ठीक है। कहाँ पे लेके आएगा? हार्ट में लेके आएगा। हार्ट में कहाँ लेके आएगा? राइट आर्ट्रियम में, यानी आपका दायां आलिंद में, ठीक है, आलिंद होता है। उसके बाद में दूसरे मेंबर को क्या काम दिया गया है? दूसरे मेंबर को दिया गया है प्योर ब्लड को कैरी करना, कि आप प्योर ब्लड को ही लेके जाओगे। अब ये प्योर ब्लड को कहाँ से लेके आती है? लंग्स से लेफ्ट आर्ट्रियम यानी बायां आलिंद में लेके आती है। उसके बाद कैपिलरीज का काम फूड ट्रांसपोर्ट का होता है, अब ये अलग से। अब बच्चों एक बात देखो, ये तो होती है आपकी ब्लू, अब आर्टरीज का कलर थोड़ा रेड रेड होता है, यहाँ पे डायग्राम में देख लो आप, जो रेड रेड आपको दिखाई दे रही है वो आर्टरी है, ठीक है। और कैपिलरीज का कोई खास कलर नहीं होता, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि ये वायलेट या पर्पल आप लोगों की हो सकती है, लेकिन वैसे इसका कोई कलर दिया नहीं गया है, है ना। तो बच्चों यहाँ पर ये दो कलर मेनली दिए गए कि वायलेट या पर्पल हो सकता है, लेकिन नो कलर भी है इसका, है ना। तो कभी भी अगर कोई क्वेश्चन पूछा पूछा जाए आपसे तो बता देना। मोस्टली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चन है वो तो ये आते हैं कि सबसे बड़ी शिरा कौन सी है तो वीना कावा, सबसे बड़ी धमनी कौन सी है तो ऑर्टा, और सबसे छोटी रुधिर वाहिनी, ये वाली सबसे छोटी जो रुधिर वाहिनी है वो आपकी होती है कैपिलरीज होती है। बाकी के फंक्शन मैंने आप लोगों को बता दिए बच्चों। अब बच्चों एक बात मैं छोटी सी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, और वो शेयर करना ये चाहता हूँ कि बहुत बच्चे कमेंट्स में मुझे भद्दी कमेंट्स कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं। तो बच्चों एक बात बताओ, अगर कोई गांव से कोई पर्सन एकदम स्टैंड करता है और उसकी मेहनत के बाद उसको थोड़ा फल मिलता है, तो क्या वो गलत है? अगर किसी टॉपिक से आप लोगों को नॉलेज मिल रही है तो क्या वो गलत है, है ना? आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी बच्चों अगर आप लोग चाहते हैं सपोर्ट करना तो बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि एक छोटे से गांव से मैं बिलोंग करता हूं, है ना। और अगर आपको समझ आती हो बातें, अगर आपको समझ आते हो टॉपिक्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है जब एक गांव के स्टूडेंट को, एक गांव के टीचर को उसके गांव के बच्चे शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और समझते हैं और उनसे पढ़ते हैं। तो आज की वीडियो में बच्चों बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी अच्छी वीडियो में, एक ऐसी ही कुछ नया सिखाने वाली वीडियो में बच्चों। और हमेशा हम आपको कोशिश यही करेंगे कि बेटर दे पाएँ आप लोगों को, और जो आपको एग्जाम में आपकी हेल्प करे। बच्चों जितना होगा उतना मैं आप लोगों को सपोर्ट करूंगा, बस आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिए और सपोर्ट इतना बनाइए कि आने वाले समय में मैं कोई सुनामी आप लोगों के लिए, बच्चों के लिए लेकर के आऊँ। तो आज बच्चों इतना ही कहूँगा आपको कि वीडियो को शेयर करना, दबा के शेयर करना लोगों तक, बच्चों तक, जहाँ तक भी आप लोग शेयर कर सकते हो, और बच्चों सपोर्ट करना। धन्यवाद। जय हिंद और जय भारत।